नमस्ते बच्चों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज दूसरी कक्षा के लिए हम एक कविता पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, कविता का नाम क्या है? हाँ ठीक, आपने सही देखा, कविता का नाम है भोर भई। तो मैं इस कविता का वाचन करता हूँ और साथ ही साथ आपको भी दोहराना है बच्चों मेरे साथ साथ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं इस कविता को। बच्चों, बहुत राइमिंग है इस कविता में, बहुत सुंदर है, लय है इस कविता में बच्चों। चलिए शुरू करते हैं। उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई। वाह। उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई। कवि क्या कह रहे हैं कि उठकर देखो तो सही कि सुबह हो गई है, रात चली गई है और भोर हो गई है। उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई। पंछी माने पक्षी। गया अंधेरा भोर भई, अंधेरा चला गया। गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई। फिर से चलिए बच्चों दोहराते हैं इन छह पंक्तियों को। उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई। कितनी अच्छी राइमिंग है ना बच्चों इसमें। आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। जग कर देखो भोर भई, ढेंकी चल दी भोर भई, अम्मा जागी भोर भई, लग गई झाड़ू भोर भई, चूल्हा सुलगा भोर भई, गाय रंभाई भोर भई। वाह, कितनी अच्छी कविता है ना। तो बच्चों चलिए इसको हम लोग एक बार शुरू से फिर से करते हैं ना। और देखिए कितने सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे चित्र मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ। आप इसको शुरू से देखिए बच्चों। देखिए कविता का नाम भोर भई है ना। देखिए सूरज की रोशनी कैसे आ रही है पूरब दिशा से, है ना। ये सूरज का सूरज का जो दृश्य है कितना सुंदर है ना। सुबह हमारे गांव में भी ऐसा ही होता है, आकाश में लालिमा छा जाती है और सुबह सबको अच्छा लगता है, है ना। देखिए, उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई, जग कर देखो भोर भई, ढेंकी चल दी भोर भई।
अम्मा जागी भोर भई, लग गई झाड़ू भोर भई, चूल्हा सुलगा भोर भई, गाय रंभाई भोर भई। फिर से हम लोग पढ़ते हैं, उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई, जग कर देखो भोर भई, ढेंकी चल दी भोर भई, अम्मा जागी भोर भई, लग गई झाड़ू भोर भई, चूल्हा सुलगा भोर भई, गाय रंभाई भोर भई। अच्छा लगा ना बच्चों? देखिए कितनी सुंदर कविता, इसको आप लोग याद कर लीजिए, है ना। और बच्चों इसमें प्रश्नोत्तर तो बहुत सारे हैं, लेकिन उतने सारे प्रश्नोत्तर इस वीडियो में नहीं, उसके लिए मैं एक और वीडियो बनाऊंगा। तो अभी इसमें थोड़ी सी बातचीत है, उसको हम लोग पूरा कर लेते हैं। बातचीत में कुल पांच सवाल हैं, बहुत आसान आसान, आपको सिर्फ बात करना है, लिखना कुछ नहीं है। पहला सवाल, अगर सूरज नहीं निकले तो क्या होगा? तब तो फिर हमारा जीवन ही नहीं चलेगा बच्चों। सूरज नहीं निकलेगा, चारों ओर अंधेरा छाया हुआ रहेगा ना। आप भी सोचिएगा, सूरज नहीं निकलेगा तो क्या होगा। दूसरा सवाल बच्चों, गाय और बकरियां चरने ना निकले तो क्या होगा? ओह, ये तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। गाय और बकरियां घर में रहेंगी तो उनको खाने को क्या मिलेगा? उनको तो मैदानों में, खेतों में खाने को मिलता है ना, तो उनको तो बाहर निकलना ही होगा। और तीसरा है बच्चों, चित्र में अम्मा क्या कर रही है? पहले उस चित्र को हम लोग देख लें ना। देखिए तो अम्मा क्या कर रही है। अम्मा तो लगता है चाय बना ली है और चाय को छान रही है, है ना। और आप ही की तरह कोई मुन्ना वहाँ, उनका बेटा है ना, वो बैठा हुआ है और वो चाय पी रहा है ना। तो चित्र में अम्मा ही कर रही है। आगे है, भोर होने पर आपके गांव या मोहल्ले में क्या-क्या होता है? भोर होने पर हमारे गांव में क्या होता है कि सारे लोग जो हैं सोकर, हमारे गांव में तो बहुत जल्दी सब सो के उठते हैं, क्योंकि गांव में ऐसे भी सब लोग जल्दी सो के उठते हैं। कुछ लोग अपने खेतों की ओर चले जाते हैं, कुछ स्त्रियां पानी भरने लगती है, कुछ बच्चे जो जिनको जल्दी सुबह कहीं पढ़ने जाना होता है तो वो पढ़ने के लिए साइकिल से चलते चले जाते हैं, है ना। तो सुबह सुबह का दृश्य बड़ा सुंदर लगता है। गायें जो है, गायें बकरियां सब जो हैं वो खेतों की ओर, जंगलों की ओर जाने लगती हैं, है ना। और उसके बाद में ऐसे ही सब कुछ चलते रहता है, अच्छा लगता है सुबह के समय में। तो कुछ लोग बहुत सुबह स्नान भी करते हैं, ज़्यादातर लोग तो गांव में सुबह ही स्नान करते हैं। उसके बाद बच्चों पांचवा सवाल है, आप सुबह से शाम तक क्या क्या करते हैं? तो बच्चों सुबह से शाम तक सभी लोग तो एक ही जैसा काम करते हैं, लेकिन उसमें कोई कोई जो है अपने टाइम टेबल के अनुसार करते हैं और कुछ जैसे तैसे करते हैं। तो हम लोगों को अपने टाइम टेबल के हिसाब से सुबह जल्दी उठना चाहिए। हम लोग बच्चे हैं, पढ़ाई लिखाई करना हमारी ड्यूटी है, तो हम लोगों को सुबह में अपनी पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए और सुबह जल्दी समय पर उठकर नहा धो लेना चाहिए, है ना। अच्छी तरह से दांतों को साफ़ करना चाहिए दतुअन से या ब्रश से, जो भी उपलब्ध हो उससे, है ना। और शौच इत्यादि से निवृत्त होकर के अच्छा से नहा धो लेना चाहिए, पढ़ाई लिखाई करना चाहिए और स्कूल नियमित रूप से जाना चाहिए। यही सब है बच्चों। तो यहाँ पे बातचीत का क्रम तो चलता रहेगा, आप लोग अपने साथियों से बात कीजिएगा कि कौन क्या करते हैं, है ना। तो इस कविता को फिर से एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं और आप लोग फिर से दोहरा दीजिए बच्चों।
उठकर देखो भोर भई, रात गई और भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई, जग कर देखो भोर भई, ढेंकी चल दी भोर भई, अम्मा जागी भोर भई, लग गई झाड़ू भोर भई, चूल्हा सुलगा भोर भई, गाय रंभाई भोर भई।
अच्छा लगा ना बच्चों? देखिए और थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे गैया है, गाय जो है ना जोर से बाँ करती है ना, उसको बोलते हैं रंभाना, है ना, गाय रंभाई। और देखिए चूल्हा सुलगा हुआ है, ये गैस चूल्हा नहीं है बच्चों, ये लकड़ी का चूल्हा है, है ना। और देखिए यहाँ दादी अम्मा, देखिए यहाँ पे झाड़ू है ना, कितना अच्छा। ये तो सुबह सुबह दादी अम्मा लोग तो एकदम सफाई में लग जाती है। तो शुरू से उन लोगों की आदत है ना बच्चों, हैबिट है सफाई करने की, ऐसा हैबिट हम लोग को भी होना चाहिए। और देखिए ये ढेंकी है बच्चों, है ना, इससे क्या होता है, इससे धान को कूटा जाता है और इससे चावल बनता है। आजकल तो मशीन हो गए हैं बच्चों, लेकिन फिर भी ढेंकी है प्रचलन में आज भी है, है ना। देखो और आप इसको देख सकते हैं, बोली चिड़िया भोर भई, निकला सूरज भोर भई, गया अंधेरा भोर भई, पंछी चहके भोर भई। देखिए मुर्गा है, है ना, ये भी बहुत सुबह जल्दी जाग जाता है और दूसरों को भी जगाता है। तो ठीक है बच्चों, इस कविता को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। इस पाठ के जो प्रश्न उत्तर हैं उसको इसके बाद एक और वीडियो में बनाने जा रहा हूँ, उसमें प्रश्न उत्तर को समाहित करूँगा। तब तक आप लोग इस कविता को याद कर लीजिए। ठीक है बच्चों, धन्यवाद बच्चों।